Welcome to bpsc Maker. दोस्तों आज है 23 october 2021 और 23 october 2021 से संबंधित bihar current affairs और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे वो सभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन जो पिछले वीडियो में मैंने आपसे प्रश्न पूछा था सबसे पहले उसे देख लेते हैं। तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्न था कि बिहार के किस जिले में इंडिया स्किल 2021 का आयोजन किया जाएगा। कंप्लीट जानकारी यहाँ से मैंने आपको इस प्रश्न से रिलेटेड दिया था। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये पटना में आयोजित हुआ और ये आपको ध्यान रखना है 20 से लेकर के 23 october 2021 के बीच पटना के ज्ञान भवन में आयोजित किया गया। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसमें मुख्य अतिथि के तौर पर बिहार के उप मुख्यमंत्री रेणु देवी शामिल हुए थे। आपको ये भी ध्यान रखना है कि बिहार में वर्तमान समय में दो उप मुख्यमंत्री हैं, एक तो है तारकिशोर प्रसाद, दूसरी है रेणु देवी। ये तमाम चीज़ें मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सभी लोगों ने इस प्रश्न का राइट आंसर किया है और अधिकतर लोगों ने इस बारे में डिटेल में लिखा है। तो जो भी प्रश्न आप लोगों से वीडियो में पूछा जाता है आप लोग लिखिए और विस्तार पूर्वक लिखा कीजिए। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं सीधे पहले प्रश्न पे। एक एक करके मैं आपको सारे प्रश्न बताऊंगा और जो इनसे संबंधित एक्स्ट्रा फैक्ट्स होंगे वो भी आपको बताऊंगा। आपको इस पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है और जो वीडियो के अंत में आपसे प्रश्न पूछा जाएगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कृषि में प्रोत्साहन देने हेतु या फिर कृषि प्रोत्साहन हेतु महाअभियान की घोषणा की है। यह घोषणा भी हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया, ये प्रश्न पूछा जा रहा है। तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर यह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अभी हाल ही में बिहार सरकार ने कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए एक महाअभियान शुरू करने की घोषणा की है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यानी कि बिहार सरकार इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब कंप्लीट जानकारी यहाँ पर आपको दे दूं कि खेती को प्रोत्साहित करने के लिए हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महाअभियान शुरू करने की घोषणा की है और इसकी शुरुआत जो होगी ये 23 october 2021 को की जाएगी। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना, आज है 23 october और आज ही इसकी शुरुआत की जाएगी। और फिर यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है कि इस महाअभियान के दौरान जगह-जगह निश्चित चौपाल से लेकर किसानों को वैज्ञानिक पहलुओं से अवगत कराया जाएगा और साथ ही इस महाअभियान के दौरान बीज की खरीदारी पर अनुदान भी दिया जाएगा। तो ये तमाम जानकारी यहाँ से याद रखें। हालांकि बीज पर अनुदान बिहार सरकार पहले भी देती आ रही है, लेकिन यहाँ पर इस महाअभियान के तहत भी बीज पर अनुदान दिया जाएगा। अब यहाँ पर इसी में हमारा अगला पॉइंट है कि इस महाअभियान के तहत 23 लाख हेक्टेयर में 72 लाख मीट्रिक टन गेहूं उत्पादन का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ये आप यहाँ से याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, कितना मतलब लक्ष्य लिया जाता है, ये तमाम चीजें यहाँ से आपको ये जो आंकड़े हैं ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे मैंने दो अन्य तथ्य को ऐड किया है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हो सकता है। इस दो अन्य तथ्य में अगर हम देखें तो इथेनॉल पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बिहार है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे आपको याद रखना। और साथ ही साथ मैंने आपको कुछ दिन पहले यह भी बताया था कि हाल ही में बिहार में मद्य निषेध और उत्पाद नियमावली 2021 को स्वीकृति दी गई है। तो दोनों जानकारी यहां से आपको याद रखना है।
अब यहाँ पर हमारा दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है। बिहार करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से ये भी प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 103वां स्थापना दिवस अभी हाल ही में बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का मनाया गया। अब यहाँ पर आपको इस बारे में डिटेल जानकारी दे दूं कि इस वर्ष 2021 में बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का 103वां स्थापना दिवस मनाया गया है और इस सम्मेलन के तहत पटना में सम्मान समारोह आयोजन, सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें बेतिया की मैरी ऑडलिन को साहित्य क्षेत्र में योगदान देने के लिए साहित्य चूड़ामणि सम्मान से सम्मानित किया गया। आपके प्रश्न यहाँ से भी बन सकते हैं कि साहित्य चूड़ामणि सम्मान से 2021 में बिहार में किसे सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पर आपको याद रखना, ये बेतिया की मैरी ऑडलिन को साहित्य क्षेत्र में योगदान देने के लिए साहित्य चूड़ामणि सम्मान से सम्मानित किया गया है, ये बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन में। अब यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है कि इस सम्मान समारोह में बिहार के वर्तमान उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद द्वारा राज्य के 22 शिक्षकों को सम्मानित किया गया। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना आपको। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम अन्य तत्व में बात करें तो हाल ही में नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में आईआईटी पटना को 21वां स्थान मिला है। अगर आप हमारे वीडियो को रेगुलर फॉलो करते हैं तो ये वाला पॉइंट आपके माइंड में क्लिक कर रहा होगा। ये पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ, कंप्लीट जानकारी यहाँ से मैंने आपको दिया था। आपको याद रखना कि नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में आईआईटी पटना को इक्कीसवां स्थान मिला है। ये तमाम चीज़ें अगर आप याद रखेंगे, ये छोटे छोटे फैक्ट्स भले ही हैं, लेकिन ये आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेगी, आप प्री एग्जाम में सफलता दिलाने में इसका एक अहम योगदान होगा। तो सभी चीज़ों को यहाँ से आप लोग याद रखिए और सभी का आप लोग नोट डाउन अपनी कॉपी में जरूर कीजिए। इससे क्या होगा, आपकी तैयारी बेहतर होगी और आप एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। और यहाँ पर एक बात और बता दूं कि जो लोग इसे नोट नहीं करना चाहते, जिनके पास समय का अभाव है, तो हमारे BPSC Maker App को डाउनलोड करें और वहाँ से ये सारे पीडीएफ को आप प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कितने जिलों में ग्लोबल आयोडीन अल्पता बचाओ सप्ताह मनाए जाने की घोषणा की है? ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है, कितने जिलों में ग्लोबल आयोडीन अल्पता बचाओ सप्ताह मनाए जाने की घोषणा की है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ये घोषणा 14 जिलों के लिए किया गया है और बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के द्वारा ये घोषणा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इस बारे में कंप्लीट जानकारी दे दूं कि हाल ही में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने राज्य यानी कि बिहार के 14 जिलों में ग्लोबल आयोडीन अल्पता बचाओ सप्ताह मनाए जाने की घोषणा की है और यह सप्ताह 21 अक्टूबर से लेकर के 28 अक्टूबर 2021 तक मनाया जाएगा। 21 अक्टूबर को इसकी शुरुआत हुई है और ये 28 अक्टूबर को समाप्त होगी। यानी कि आपको यहाँ पर ध्यान रखना, ये 21 से 28 तक इसकी अवधि है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैंने एक और पॉइंट को ऐड किया है कि जिन जिलों में यह सप्ताह मनाया जाएगा, यानी कि ग्लोबल आयोडीन अल्पता बचाओ सप्ताह जिन जिलों में मनाया जाएगा वे जिले हैं बेगूसराय, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, दरभंगा, गोपालगंज, कटिहार, मधेपुरा, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, सहरसा, सारण और सीतामढ़ी। ये 14 जिलों में ये सप्ताह मनाया जाएगा। और यहाँ पर एक पॉइंट आप देख रहे हैं कि पूरे विश्व में आयोडीन अल्पता दिवस 21 अक्टूबर को मनाया जाता है और इसी दिन के अवसर पर इसकी शुरुआत की जा रही है यहाँ पर बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के द्वारा। और यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है कि विश्व आयोडीन अल्पता दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह दिवस आयोडीन की कमी के प्रभाव के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। इसी उद्देश्य के साथ ये प्रत्येक वर्ष 21 अक्टूबर को मनाया जाता है।
अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है चौथा प्रश्न। यह प्रश्न है कि हाल ही में गंगा डॉल्फिन की संख्या में वृद्धि के लिए सरकार द्वारा कितने रुपये खर्च करने की घोषणा की गई है। एक चीज यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं केंद्र सरकार की। केंद्र सरकार ने गंगा डॉल्फिन को संरक्षण प्रदान करने के लिए कितने रुपये खर्च करने की घोषणा की है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1500 करोड़ रुपये खर्च करने की घोषणा भी की गई है केंद्र सरकार के द्वारा। अब यहाँ पर आपको बता दूं, केंद्र सरकार द्वारा डॉल्फिन के संरक्षण के लिए तथा उसकी संख्या में वृद्धि के लिए 1500 करोड़ रुपये खर्च करने की घोषणा की गई है। अब यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आई थिंक आप ये पहले से भी जानते होंगे कि डॉल्फिन जो कि यह भारत की जलीय जीव है और यह भारत में सबसे ज़्यादा गंगा नदी में पाई जाती है, ये आपको यहाँ से ध्यान रखना। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको बता दूं कि डॉल्फिन के संरक्षण के लिए बिहार की राजधानी पटना के पटना यूनिवर्सिटी के परिसर में एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर की स्थापना की जा रही है और इसका उद्देश्य डॉल्फिनों की संख्या में वृद्धि करना है। तो बिहार सरकार भी इसमें लगी हुई है। ये तमाम चीज़ें यहाँ से आपको याद रखना, ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप याद रखेंगे कि पटना के पटना यूनिवर्सिटी परिसर में, पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में ये बिहार का नहीं, भारत का नहीं बल्कि पूरी एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर बनाया जा रहा है। तो ये तमाम चीज़ें यहाँ से याद रखिए। अब चलेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न होगा पांचवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार अपराध का पता लगाने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है। तो ये आंकड़े वाले प्रश्न है, तो ये भी इंपॉर्टेंट होते हैं। और इस प्रश्न का हमारा right answer option number B, यानी कि गोवा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अपराध के मामले का पता लगाने में गोवा राज्य शीर्ष पर है। अब आपको यहाँ पर बता दूं कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार अपराध का पता लगाने के मामले में गोवा शीर्ष पर है। गोवा राज्य इस सूची में शीर्ष पर है और इस रिपोर्ट के अनुसार जितने भी अपराध होते हैं उनमें से छियासी प्रतिशत अपराधों का पता गोवा राज्य ने लगाया है, जो कि बाकी राज्यों की तुलना में बहुत अधिक है। अब यहाँ पर हम गोवा की बात करें तो आपसे जानते हैं गोवा की राजधानी है पणजी। और गोवा से रिलेटेड एक प्रश्न है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं गोवा मुक्ति दिवस प्रत्येक वर्ष 19 दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को ही गोवा पुर्तगालियों से मुक्त हुआ था। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आज़ादी के बाद भी गोवा पुर्तगालियों के अधीन था और ये 1961 में 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगालियों से मुक्त हुआ था। और यहाँ पे करंट अफेयर्स के कुछ प्रश्न को ऐड किया गया जो कि हाल ही के दिनों में मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पर तीन पॉइंट है। पहला पॉइंट है कि हाल ही में गोवा में देश का पहला अल्कोहल म्यूजियम खोला गया, ये पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। हमारा अगला पॉइंट है हाल ही में गोवा के मिंडोली केला को जीआई टैग दिया गया, ये भी पॉइंट मैं आपको बता चुका हूँ। और साथ ही साथ हमारा अगला पॉइंट है कि हाल ही में गोवा भारत का पहला राज्य बना है जिसे कि रेबीज मुक्त घोषित किया गया है। ये तीनों पॉइंट मैंने इसी सीरीज के अंतर्गत आपको बताए हैं। इन सारी चीज़ों को देख के आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि आप ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस चैनल के माध्यम से पहले भी पढ़ चुके हैं। तो तमाम चीज़ों को यहाँ से याद रखिए, आप रिवीजन करते रहिए, तभी आप एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। अब यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न होगा छठा प्रश्न। यह प्रश्न हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार इलेक्ट्रिक कुकिंग में कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश शीर्ष पर है।
ये रिपोर्ट अभी हाल ही में आया था और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ई, यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी कि दिल्ली और तमिलनाडु इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। यहाँ पर बात किया जा रहा है इलेक्ट्रिक कुकिंग की, तो इस मामले में दिल्ली और तमिलनाडु शीर्ष पर है। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न से रिलेटेड डिटेल जानकारी दे दूँ कि हाल ही में आई ऊर्जा पर्यावरण और जल परिषद की रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली और तमिलनाडु में 17% परिवार के लोग किसी न किसी रूप में इलेक्ट्रिक कुकिंग साधनों का उपयोग कर रहे हैं, जिस कारण से यह दोनों राज्य इलेक्ट्रिक कुकिंग के मामले में देश में शीर्ष स्थान पर है। आपको यहाँ पर ये आंकड़े याद रखना है कि इस सूची में अगर हम बात करें तो दिल्ली और तमिलनाडु को शीर्ष स्थान पर रखा गया और ये कहा गया है कि 17% परिवार के लोग इन दोनों राज्यों के इलेक्ट्रिक कुकिंग साधनों का उपयोग कर रहे हैं। और वहीं पर अगर हम इस सूची की बात करें तो वहीं तेलंगाना 15% और केरल 12% की दर से क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर है इस मामले में, यानी कि इलेक्ट्रिक कुकिंग के मामले में। अब यहाँ पर हम बात करेंगे ऊर्जा पर्यावरण और जल परिषद की। तो ऊर्जा पर्यावरण और जल परिषद एक गैर लाभकारी नीति अनुसंधान संस्थान है और इसकी स्थापना 2010 में हुई थी तथा इसका मुख्यालय दिल्ली में है। ये आप यहाँ से याद रखिए। अब यहाँ पर चर्चा हो रही है दिल्ली और तमिलनाडु की, तो इनसे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स है जो कि यहाँ पर ऐड किया गया है, आप सभी को एक एक करके देख सकते हैं। तो हाल ही में दिल्ली सरकार ने रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान की शुरुआत की है और इसके अलावा वृक्षारोपण नीति लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है। दोनों पॉइंट यहाँ पर याद रखिए। और यहाँ पर अगर हम बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने मंदिर के आभूषण को पिघलाने की योजना शुरू की है। और यहाँ पर तमिलनाडु से संबंधित एक प्रश्न और है कि हाल ही में तमिलनाडु राज्य के करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग और कल्लकुरिची वुड नक्काशी को जीआई टैग प्रदान किया गया है। अभी हाल ही में इसे ये जीआई टैग दिया गया है। दोनों को यहाँ से आपको याद रखना है। और ये याद रखिए अभी हाल ही में तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री बने हैं ये हैं एम के स्टालिन। ये भी जानकारी मैंने आपको पहले भी दिया था। अब यहाँ पर हम चलेंगे आगे और आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूँ कि इस चैनल के माध्यम से हमने आगामी सड़सठवीं bpsc और बीपीएससी CDPO एग्जाम को देखते हुए टेस्ट सीरीज का आयोजन किया था, जो कि ऑनलाइन और साथ ही साथ पीडीएफ फॉर्मेट में उपलब्ध है हमारे ऐप पर। आप हमारे BPSC Maker App को डाउनलोड करें, वहां पर मेंबरशिप लेने के बाद इसको मतलब एक्सेस कर पाएंगे, जिसमें आप जैसे भी आपको सहूलियत होगी, आप चाहें तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में भाग लीजिए और साथ ही साथ इसका पीडीएफ का प्रिंट करके भी आप इसमें टेस्ट ले सकते हैं खुद से। लेकिन ऑनलाइन लेने से फ़ायदा यह होगा, ऑनलाइन टेस्ट का फ़ायदा यह है कि आप वहाँ पर खुद का आकलन कर पाएंगे कि आपकी तैयारी आगामी एग्जाम को देखते हुए कैसी है और साथ ही साथ जो अन्य प्रतिभागी उसमें शामिल हुए हैं उसके अनुसार आपकी रैंकिंग कैसी है। तो ये तमाम चीज़ें वहाँ पर एकदम से समझ पाएंगे और इसे आकलन कर पाएंगे। अब यहाँ पे हम चलेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है सातवां प्रश्न। यह प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने नाटो के लिए अपने मिशन को निलंबित कर दिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रूस इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। ये अभी हाल ही में बहुत ही ज़्यादा चर्चे में है, तो यहाँ से आपको जो भी रिलेटेड जानकारी होगी वो याद रखना है। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न से रिलेटेड जानकारी दे दूं कि हाल ही में रूस ने नाटो के लिए अपने मिशन को निलंबित और मास्को में स्थित नाटो के सैन्य संपर्क और सूचना कार्यालय भी बंद करने की घोषणा की है। यह घोषणा भी हाल ही में रूस सरकार के द्वारा किया गया है। और आपको बता दूं कि नाटो का आरोप है कि रूस के मिशन के कुछ सदस्य खुफिया के तौर पर गोपनीय तरीके से काम कर रहे थे, जिस कारण से मिशन स्थगित किया जा रहा है। यही इसमें वजह है।
और यहाँ पे चर्चा हो रही है नाटो की, और नाटो से आपके प्रश्न एग्जाम में बन सकते हैं। तो आपको बता दूं कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, इसको शॉर्ट में नाटो कहा जाता है, यह एक सैन्य गठबंधन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को किया गया था और इसका जो मुख्यालय है ये बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। ये आपको यहाँ से याद रखना है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो नाटो 30 सदस्यों का, 30 सदस्य देशों का एक संगठन है जिसमें कि 28 यूरोपीय देश और साथ ही साथ 2 उत्तर अमेरिकी देश शामिल हैं। और यहाँ पे जो नवीनतम सदस्य है, इसका जो 30वां सदस्य है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो मैसिडोनिया 6 फरवरी 2019 को नाटो का 30वां सदस्य देश बना है। अब यहाँ से आपको ये भी ध्यान रखना है कि नाटो का वर्तमान अध्यक्ष कौन है। तो आप यहाँ पर अंतिम पॉइंट में देख सकते हैं कि नाटो के अध्यक्ष हैं ज्ञाम पाओलो डी पाओला इसके अध्यक्ष हैं। तो ये जानकारी यहाँ से याद रखिए। अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न है आठवां प्रश्न। ये प्रश्न हाल ही में किस देश के रेचल लेविन ने पहले ट्रांसजेंडर 4 स्टार एडमिरल के रूप में शपथ ली है? इस प्रश्न का हमारा right answer option number B, यानी कि ये अमेरिका की रहने वाली है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि हाल ही में अमेरिका के 63 वर्षीय सहायक स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर रेचल लेविन ने देश के पहले ट्रांसजेंडर 4 स्टार एडमिरल के रूप में शपथ ली है। आप इनको यहाँ पर इस इमेज में देख सकते हैं। और आपको यहाँ पर एक जानकारी दे दूं कि जनवरी 2021 में रेचल लेविन को राष्ट्रपति जो बाइडेन, जो कि अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति हैं, तो इन्होंने इन्हें 2021 में यानी कि जनवरी 2021 में अपना सहायक स्वास्थ्य सचिव चुना था। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि वह अमेरिका में खुले तौर पर सर्वोच्च रैंकिंग वाली ट्रांसजेंडर अधिकारी है वर्तमान समय में। अब यहाँ पे अगला पॉइंट है कि रेचल लेविन अब अमेरिकी public health service commission corps की एडमिरल है, जो कि इस पद पर जाने वाली पहली, अ, ट्रांसजेंडर 4 स्टार एडमिरल है। ये भी जानकारी यहाँ से याद रखिए। और यहाँ पे चर्चा हो रही अमेरिका की, तो आप सभी जानते हैं अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, ये याद रखिए। और साथ ही साथ यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन है तथा उपराष्ट्रपति भारतीय मूल की कमला हैरिस है। और यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में अमेरिका अंठावन अक्षय ऊर्जा आकर्षण सूचकांक में शीर्ष पर रहा है। यह भी हाल ही में जारी हुआ था और इस सूचकांक में ये अमेरिका अंठावन में अक्षय ऊर्जा सूचकांक में शीर्ष पर रहा था। और यहाँ पर मैंने एक प्रश्न कुछ दिन पहले आपको बताया था लूसी मिशन से संबंधित, तो हाल ही में चर्चे में रहा लूसी मिशन अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा से संबंधित है। यह प्रश्न मैंने आपको बताया था, आई थिंक आपको ये याद होगा। और यहाँ पे हमारा इसी में अगला पॉइंट है, हाल ही में हिंद प्रशांत के लिए ब्रिटेन, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के त्रिपक्षीय गठबंधन ऑकस बनाया गया है। आपको यहाँ पर ध्यान रखना, ये त्रिपक्षीय गठबंधन में ब्रिटेन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया शामिल है। आपको यहाँ पर ध्यान रखना, यह चर्चे में था, ये तमाम चीजें यहाँ से आपको याद रखना है। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न होगा नवा प्रश्न। ये प्रश्न किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चे को न्यूमोनिया के मुफ्त टीके लगाने की घोषणा की है? ये घोषणा भी हाल ही में गुजरात सरकार के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल ने हाल ही में गुजरात के सरकारी अस्पतालों के बच्चे को निमोनिया का टीका मुफ्त लगाने की घोषणा की है। आपको ध्यान रखना, वर्तमान में जो गुजरात के मुख्यमंत्री हैं ये है भूपेंद्र भाई पटेल और इन्हीं के द्वारा भी घोषणा किया गया कि सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे को निमोनिया का मुफ्त में टीका लगाया जाएगा।
और यहाँ पर आपको बता दूं कि बालकों की मृत्यु दर को कमी करने के उद्देश्य मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने न्यूमोनिया के बीमारी से ग्रस्त बच्चों को सरकारी अस्पतालों में न्यूमोकोकल कंजुगेट टीका लगाने की घोषणा की है। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और अगर हम बात करें निमोनिया की, तो निमोनिया श्वास संबंधी एक रोग है। इससे फेफड़े में जलन एवं पानी जमा हो जाता है, जिससे बच्चों को श्वास लेने में तकलीफ होती है। और साथ ही साथ यहाँ पे चर्चा हो रही है गुजरात की, तो गुजरात के बारे में कुछ पॉइंट को ऐड किया गया है, सभी को यहाँ पर देखिए। तो आपसे जानते हैं गुजरात की राजधानी है गांधीनगर और हाल ही में गुजरात के गांधीनगर में रेलवे स्टेशन के ऊपर फाइव स्टार होटल बनाया गया, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारा अगला पॉइंट है हाल ही में भारत अफ्रीका रक्षा वार्ता 2021 का आयोजन भी गांधीनगर में किया गया है, जो कि गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। यहीं पर भारत अफ्रीका रक्षा वार्ता 2021 का आयोजन हुआ। और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में गुजरात के अहमदाबाद शहर में सरदार धाम भवन का उद्घाटन किया। ये पॉइंट मैंने आपको बताया था। और अगला पॉइंट हमारा ये कि गुजरात सरकार ने हाल ही में वतन प्रेम योजना की शुरुआत की है, जो कि एक हज़ार करोड़ की ये योजना है और ये जानकारी मैंने आपको पहले भी ऑलरेडी दे दिया है। अब यहाँ पर हमारा अगला दसवां प्रश्न है कि संस्था के मुख्य अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ ने हाल ही में अपना पद छोड़ने की घोषणा की है। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न से रिलेटेड जानकारी दे दूं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मुख्य अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ ने अगले वर्ष 2022 में अपना पद छोड़ने की घोषणा की। यह घोषणा भी हाल ही में किया गया था, जिस वजह से यह चर्चे में था। और यहाँ पर आपको बता दूं कि उनचास वर्षीय भारतीय अमेरिकी अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ जनवरी 2019 में मुख्य अर्थशास्त्री के रूप में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में शामिल हुई थी। और यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना है कि जनवरी 2022 में ये अपना पद छोड़ेगी। हमारा यहाँ पे अगला पॉइंट है कि आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में शामिल होने से पहले वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन और अर्थशास्त्र की प्रोफेसर थी। और हमारा यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है गीता गोपीनाथ का जन्म भारत के मैसूर में हुआ था। अब यहाँ पर इसी में हमारा अगला पॉइंट है कि वे आईएमएफ प्रमुख के पद पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला है। यहाँ पे एक शब्द छूट गया, आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर भारतीय शब्द होना चाहिए। ये पहली भारतीय महिला जो कि आईएमएफ पद पर पहुंची है। और इसके अलावा रघुराम राजन के बाद आईएमएफ में इस पद पर, इस पद तक पहुंचने वाली वे दूसरी भारतीय है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना, पहले भारतीय अगर बात करें तो रघुराम राजन है और दूसरे भारतीय हैं कौन, गीता गोपीनाथ। और यहाँ पे अगर हम बात करें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ की, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में और इसकी जो मतलब वर्तमान में जो इसके प्रबंध निदेशक हैं यह है क्रिस्टीना जॉर्जिवा। तो यहाँ से ये भी जानकारी याद रखिए। अब यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न। यह प्रश्न हाल ही में किस देश की संसद ने निचले सदन को भंग कर दिया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि जापान इसका सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि हाल ही में जापान के संसद डाइट में निचले सदन को आम चुनाव के लिए भंग कर दिया गया है और यह आम चुनाव 31 अक्टूबर 2021 को कराए जाने की संभावना है, जिस वजह से भंग, इसे भंग किया गया है। और यहाँ पर आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं और इनका नाम है फुमियो किशिदा और इन्होंने ही इसकी घोषणा की है।
और एक चीज़ यहाँ पर और ध्यान रखें, निचले सदन के रूप में पिछला जो चुनाव हुआ था, निचले सदन के लिए जो पिछला चुनाव हुआ था वो प्रधानमंत्री शिंजो अबे के शासनकाल में 2017 में हुआ था, जिसे कभी हाल ही में भंग किया गया है। और आप सब जानते हैं जापान की राजधानी है टोक्यो और यहीं पे Tokyo Olympic 2020 का आयोजन हुआ था जापान में। आपको यहाँ से ध्यान रखना है। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं कि हाल ही में भारत और जापान के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिमेक्स 2021 का आयोजन अरब सागर में किया गया था। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है, जिमेक्स 21 का जो आयोजन हुआ था ये भारत और जापान के बीच हुआ था, ये अरब सागर में आयोजित किया गया था। अब यहाँ पर आपको एक और पॉइंट बता दूं कि जापान की संसद क्या कहलाती है। आप सभी जानते हैं जापान की संसद डाइट कहलाती है। ये प्रश्न कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया कि जापान की संसद डाइट कहलाती है। अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न होगा बारहवां प्रश्न। यह प्रश्न हाल में किस देश ने एक बार फिर पनडुब्बी से, पनडुब्बी से नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? तो यह परीक्षण अभी हाल ही में उत्तर कोरिया के द्वारा किया गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि हाल ही में उत्तर कोरिया ने एक बार फिर पनडुब्बी से नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। और यहाँ पे हम अन्य तथ्य की अगर बात करें तो अन्य तथ्य में हाल ही में उत्तर कोरिया ने हसोंग एट नामक नई विकसित हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने उत्तर कोरिया को 2022 तक ओलंपिक खेलों से निलंबित कर दिया है। ये भी चर्चे में था, तो दोनों पॉइंट यहाँ से आप लोग याद रखिए, ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तमाम चीज़ों को यहाँ से अपनी कॉपी में नोट डाउन करना है और साथ ही साथ आप ये ध्यान रखिएगा, अगर आप नोट नहीं कर सकते हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड करके वहाँ से आप इसका मेंबरशिप लेकर ये सारे पीडीएफ को प्राप्त कर पाएंगे। अब यहाँ पर हम चलते हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है, हाल ही में बिहार सरकार द्वारा अनुरक्षण मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है, यह किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपको इसका राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर क्या होगा। हालांकि इस बारे में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी ऑलरेडी दे दिया, आप चाहें तो यहाँ पर इस बारे में डिटेल में भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से ये सारी चीज़ों को ध्यान रखिए। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको बता दूं कि जो लोग हमारे इस करंट अफेयर्स की सीरीज में भाग लेना चाहते हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड करें, वहाँ पर इसका मेंबरशिप वाला जो प्लान है करंट अफेयर्स का वो इसे मतलब कि लेने के बाद आप ये सारी चीज़ों को आप एक्सेस कर पाएंगे। तो ध्यान रखें, आपको जो भी चीज़ चाहिए ऐप पर, ऐप पर जाइए, हमारे ऐप पर, वहाँ पर आप ये सारी चीज़ों का मेंबरशिप लेके सारी चीज़ों को वहाँ पर आप एक्सेस कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट करके आप मुझे जरूर बताइएगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।